नमस्कार, कच्चा चिट्ठा देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। पश्चिम बंगाल में MamtaBanerjee के चहीते नेता एक एक करके ईडी के हत्थे चढ़ रहे हैं और MamtaBanerjee की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। अभी हाल ही में ईडी की गिरफ्त में आए MamtaBanerjee के पूर्व मंत्री के बारे में अब एक ऐसा धमाकेदार खुलासा हुआ है कि जिसको सुनने के बाद खुद बड़े-बड़े अधिकारियों ने अपना सिर पकड़ लिया है। ममता के चहेते पूर्व मंत्री ने क्या-क्या घपलेबाजी की है और कैसे-कैसे अपने काले धन को छुपाया है, उसके बारे में अब उनकी बेटी ने ऐसी जानकारी दी है जो सबके होश उड़ा रही है। उस धमाकेदार ट्विस्ट का खुलासा आगे खबर में करेंगे, लेकिन उससे पहले सोचने वाली बात यह है कि जब MamtaBanerjee के करीबी नेताओं पर ईडी या फिर किसी जांच एजेंसी का डंडा चलता है तो फिर इन सबका घोटाला करने का पैटर्न एक जैसा ही क्यों निकलता है? आखिर क्यों MamtaBanerjee के रिश्तेदार मंत्री सब एक ही तरह से अपने घोटाले से कमाए गए पैसों को छिपाते हैं? क्या है पूरा मामला और क्या है वो ट्विस्ट, इसी का पूरा कच्चा चिट्ठा खोलेंगे।
ममता सरकार पर बड़ा खुलासा, ईडी के हाथ लगा तगड़ा सबूत। पूर्व मंत्री की बेटी ने किया धमाकेदार खुलासा। बेटी के पास कहां से आई बेहिसाब दौलत?
पश्चिम बंगाल में राशन घोटाले में वन मंत्री ज्योतिप्रिय मलिक को ईडी ने छापेमारी के बाद अरेस्ट कर लिया है, लेकिन लगातार उनके बारे में जांच चल रही है। लेकिन अब ऐसी खबर सामने आई है जिसे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। ममता सरकार में हुए राशन घोटाले में बड़ा खुलासा हुआ है कि न सिर्फ पूर्व मंत्री ज्योतिप्रिय मलिक और उनका करीबी, बल्कि पूर्व मंत्री का पूरा का पूरा परिवार इस घोटाले में शामिल था। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। ईडी की छापेमारी में ज्योतिप्रिय मलिक के पास बेहिसाब संपत्ति या यूं कहें कि कुबेर का खजाना मिला है, लेकिन इस खजाने को छिपाने के तरीके भी नायाब हैं। दरअसल ज्योतिप्रिय मलिक ने अपनी बेटी, पत्नी, अपने PA अभिजीत दास और उनके परिवार के सदस्यों के नाम पर फर्जी कंपनियां खोल रखी हैं। ईडी को फर्जी कंपनियों के जरिए पिचानवे करोड़ रुपए की Money Laundering के सबूत मिले हैं। नोटबंदी के बाद उनकी बेटी के बैंक अकाउंट में तीन करोड़ सैंतीस लाख रुपए ट्रांसफर किए गए। लेकिन इस पूरी कहानी में ट्विस्ट आना तो अभी बाकी है, क्योंकि जिस धमाकेदार खुलासे और ट्विस्ट की हम बात कर रहे हैं वो किसी और ने नहीं बल्कि ज्योतिप्रिय मलिक की बेटी ने कर दिए हैं। ज्योतिप्रिय मलिक की बेटी के अकाउंट में तीन करोड़ से ज्यादा पैसे होने के बारे में जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने ऐसा खुलासा किया कि बड़े-बड़े अफसरों का सिर घूम गया।
दरअसल ज्योतिप्रिय मलिक की बेटी ने कहा कि उन्होंने tuition से ये पैसे कमाए हैं। ये बात सुनकर वहां पर मौजूद अधिकारियों के होश उड़ गए कि आखिर ऐसी कौन सी tuition है जिसमें उन्होंने तीन करोड़ से ज्यादा पैसे कमा लिए। वैसे आपको बता दें कि पूर्व मंत्री ज्योतिप्रिय मलिक की बेटी प्रियदर्शनी एक स्कूल टीचर है और वो अपना सालाना वेतन दो दशमलव चार आठ लाख रुपए दिखाती है, यानी एक साल में उनकी इनकम दो लाख अड़तालीस हजार रुपए मात्र है। लेकिन उनके बैंक के बारे में मिली जानकारी से तो बिल्कुल ऐसा नहीं लगता है कि उन्होंने ये सारा पैसा सिर्फ tuition से कमाया है। इस बात पर शक इस तरह से भी होता है कि नोटबंदी के वक्त ही पूर्व मंत्री की बेटी मणि दीपा के बैंक अकाउंट में चार करोड़ तीन लाख रुपए जमा किए गए थे। दरअसल प्रियदर्शनी मलिक उनतीस अक्टूबर को ईडी कार्यालय में हाजिर हुई थी। वो कुछ फाइलों के साथ सॉल्ट लेक के सीजीओ कंपार्टमेंट में मौजूद हुई थी। खुफिया सूत्रों के मुताबिक प्रियदर्शनी ईडी दफ्तर में आय व्यय से जुड़े कई हिसाब किताब देने पहुंची थी। हालांकि वो केवल दस मिनट तक ईडी दफ्तर में रही और फिर कार में बैठकर चली गई। हालांकि जब मंत्री की बेटी प्रियदर्शनी मलिक से पूछा गया तो वो सीजीओ में क्यों आई है, तो वो अपना आपा खो बैठी और पत्रकारों को धक्का देकर कार में बैठ गई। पूर्व मंत्री ज्योतिप्रिय मलिक की बेटी के खुलासे के बाद जब जांच एजेंसी ईडी और ज्यादा सतर्क हो गई और पूरी तरह गहनता के साथ इसकी जांच करने लगी।
मंत्री की पत्नी और बेटी पर भ्रष्टाचार का आरोप।
ईडी का दावा है कि अकेले ज्योतिप्रिय ही नहीं, उनकी पत्नी और बेटी पर भी भ्रष्टाचार का आरोप लगा है। ईडी के वकील ने कोर्ट में दावा किया कि दो हज़ार पंद्रह से सोलह में चुनाव आयोग को दिए हलफनामे में ज्योतिप्रिय मलिक ने अपनी पत्नी के खाते में पैंतालीस हजार रुपए दिखाए थे। ईडी का दावा है कि अगले साल दिख सकता है कि ये रकम छह करोड़ तक पहुंच गई है। ईडी के वकील ने कोर्ट में दावा किया कि ज्योतिप्रिय मलिक ने अपने हाउस अटेंडेंट से कुक के नाम पर एक कंपनी शुरू की थी। वन मंत्री की पत्नी बेटी का जिक्र करते हुए ईडी के वकील ने दावा किया कि उनके नाम से फर्जी कंपनियां चल रही हैं। सूत्रों का कहना है कि मंत्री की पत्नी, बेटी और निजी सहायक और उनके परिवार के सदस्यों के नाम पर दस और फर्जी कंपनियां हैं। सूत्रों के मुताबिक मंत्री के PA अभिजीत दास की मां ममता और पत्नी सुकन्या Money Laundering के लिए इस्तेमाल की गई तीन कंपनियों में से दो की निदेशक थी।
खोली गई फर्जी कंपनियां।
अभिजीत के हावड़ा के पते पर तीनों एजेंसियां पंजीकृत है। बताया जाता है कि अभिजीत खुद मंत्री की बेटी और पत्नी वाली एक कंपनी के निदेशक थे।
ईडी के अधिकारियों का कहना है कि एक के बाद एक फर्जी कंपनियां खोलकर और संपत्तियां खरीदकर पैसे को हेरफेर किया गया। ईडी की जांच में जिन फर्जी कंपनियों के नाम सामने आए हैं, उनमें ज्योतिप्रिय मलिक की पत्नी और बेटी पहले निदेशक थे। ईडी ने शुरुआत में इन कंपनियों की पहचान की। शुरुआती जांच के मुताबिक यहां से काले धन को सफेद किया गया था। तीन कंपनियों में से दो कंपनियां श्री हनुमान रियलकॉन और ग्रेसियस इनोवेटिव प्राइवेट लिमिटेड के निदेशक ममता दास और सुकन्या दास थे। उनके नाम का इस्तेमाल कर पैसे ट्रांसफर किए गए। बताया जाता है कि बाद में इसी अभिजीत दास के जरिए चार और कंपनियां बनाई गई। नेटवर्क बनाकर एक कंपनी से दूसरी कंपनी में पैसा ट्रांसफर किया गया था। दस और कंपनियां इस समय ईडी की नजर में है। वैसे आपको बता दें कि ये पहली बार नहीं है जब जांच एजेंसियों को मंत्रियों के परिवार के खिलाफ भी सबूत मिले हो। पश्चिम बंगाल में राशन वितरण घोटाले में राज्य के वन मंत्री और टीएमसी कांग्रेस नेता ज्योतिप्रिय मलिक को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया। लोकसभा चुनाव के पहले ज्योतिप्रिय मलिक की गिरफ्तारी बंगाल की सियासत में काफी अहम मानी जा रही है, क्योंकि वो राज्य की सीएम MamtaBanerjee के काफी करीबी और विश्वास पात्र माने जाते रहे हैं। वन मंत्री बनाए जाने के पहले वो राज्य के खाद्य मंत्री थे और खाद्य मंत्री रहने के दौरान ही उन पर राशन वितरण में घोटाले का आरोप लगा। ऐसा नहीं है कि घोटाले के आरोप में ये राज्य में किसी पहले मंत्री या विधायक या टीएमसी के नेता की गिरफ्तारी है। इसके पहले कई मंत्रियों, विधायक और टीएमसी नेताओं की विभिन्न आरोपों के तहत गिरफ्तारी हो चुकी है। राज्य में सत्ता में आने के बाद से तृणमूल कांग्रेस के नेताओं पर चिटफंड घोटाला, गौ तस्करी, शिक्षक भर्ती घोटाला, कोयला घोटाला, नगरपालिका भर्ती घोटाला, दमकल में नियुक्ति घोटाले के साथ ही कई गंभीर आरोप लगे हैं और इन मामलों में कई नेता और अधिकारियों की गिरफ्तारी हुई है। हाल में टीएमसी की सांसद महुआ मोइत्रा पर भी लोकसभा में सवाल के बदले कैश और गिफ्ट लेने का आरोप लगा। बीजेपी के सांसद निशिकांत दुबे ने इस मामले में लोकसभा अध्यक्ष से उनकी सदस्यता खारिज करने की मांग की है। लोकसभा की आचार समिति पूरे मामले की जांच कर रही है और महुआ मोइत्रा को पूछताछ के लिए तलब किया गया है। कोयला घोटाला में ईडी और सीबीआई ने MamtaBanerjee के भतीजे और सांसद अभिषेक बनर्जी, अभिषेक बनर्जी की पत्नी रुचिरा बनर्जी, रुचिरा बनर्जी की बहन के साथ-साथ कई लोगों से पहले ही पूछताछ की है। शिक्षक भर्ती घोटाले में भी अभिषेक बनर्जी का नाम सामने आया है, उन पर आरोप लगे हैं। MamtaBanerjee लगातार ईडी और सीबीआई की कार्रवाई को राजनीति से प्रेरित करार देती रही है, पर केंद्रीय एजेंसियां और बीजेपी की तरफ से इस आरोप को खारिज कर दिया जाता रहा है। पिछले कई दिनों से ईडी की नगरपालिका में नियुक्ति और राशन वितरण घोटाले में छापेमारी चल रही है।
इसके पहले खाद्य मंत्री और कई नगर पालिकाओं के चेयरमैन के घर पर छापेमारी हुई थी। अब वन मंत्री ज्योतिप्रिय मलिक की गिरफ्तारी हुई है। आज उन्हें कोर्ट में पेश किया जाएगा और ईडी अपनी रिमांड की फरियाद करेगी। लेकिन भ्रष्टाचार के आरोप में टीएमसी नेताओं की गिरफ्तारी की लिस्ट लगातार लंबी होती जा रही है। 23 जुलाई 2022 को राज्य के पूर्व शिक्षा मंत्री पार्थ चटर्जी को गिरफ्तार कर लिया था। पार्थ चटर्जी को भर्ती भ्रष्टाचार मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने गिरफ्तार किया था। ईडी ने पार्थ चटर्जी के आवास पर छापेमारी की थी और उसके बाद उनकी करीबी अर्पिता मुखर्जी के घर पर छापेमारी की थी। अर्पिता मुखर्जी के आवास से लगभग 50 करोड़ नगद कैश मिले थे। उन पर शिक्षकों की नियुक्ति में भ्रष्टाचार करने का आरोप है। उनकी गिरफ्तारी के बाद कई शिक्षा विभाग के पूर्व आला अधिकारियों की भी गिरफ्तारी हुई। फिलहाल सभी जेल में हिरासत में हैं। पार्थ चटर्जी के अलावा अनुव्रत मंडल, माणिक भट्टाचार्य, जीवन कृष्ण साहा, कुंतल घोष, शांतनु बनर्जी का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। लेकिन लगातार ईडी की कार्रवाई में पश्चिम बंगाल में ममता सरकार पर सवाल उठ रहे हैं। कच्चा चिट्ठा में आज के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।